जनपत देवरिया के भटनी थाना शेत्र के अंतरगत ग्राम बीर सिंगपुल के रहने वाले राजन कुश्वा पुतर रामलाल कुश्वा की जमीन फर्जी तरीके वे नशा कराकर करालिया बैनामा 3 जून 2022 को बैनामा कराया है जिसकी सूचना परिवार के की सीवी व्यक्ति को नहीं थी मेरा आजन कुश्वा का बड़ा भाई शिरीराम कुश्वा पुतर रामलाल कुश्वा ने बताया मेरा भाई जो दो जून की सुभा से गायब हो गया था अरम परिवार वालों ने बहुत ही ढूंडे का प्यास किया लेकिन कहीं पता नहीं चल सका 3 जून को बेनामा कराकर शाम के समय पास में मंदिर के चबूत्रे पर नशी की हालत में मेरे भाई को छोड़ दिया गया था जब मुझे कहीं से पता चला कि मेरा भाई राजन कुश्वा नशी की हालत में मंदिर के पास है तो मैंने जाकर अपने भाई को घर लेकर आया और देखा कि शरीर पर मारने की जख्म के निशान भी थे और जब थोड़ा सा नश्या हलका हुआ तो राजन कुश्वा ने बताया कि शरीराम परसाथ गवा दिलीव कुमार वे सचिन के द्वारा मुझे जबरजस्ती अपने खर पर बंधक बना कर रखा गया था और मेरे से कागस पर अंगुठा लगवा गया है आरखेट का बेनामा करा लिया गया बेनामाई की जानकारी होते ही मैंने सफाई कर्मी शरीराम धोबी से जाकर संपर्क किया तो शरीराम धोबी ने बताया कि जमीन का पैसा में राजन कुश्वाह के बैंक की अकाउंट पे साथ लाग रुपेट डाल दिया हूँ जबकि राजन कुश्वाह का बैंक अकाउंट पहले से ही बन पड़ा है तो आखिर पैसा कहां गया इस सोच में राजन कुश्वाह का चोधा जून की सुभा नो बजे स्वर्गवास हो गया जबकि जिस दिन से मेरा भाई राजन कुश्वाह घर पर आया था और जिन से उसकी हालत और बिगरती जा रही थी राजन के बारे में आप यह बता सकते हैं कि राजन का तभाव का इसाद था या हाँ नसाव करते थे नसा करते थे तो यह तोड़ा मुड़ा मतलब ठीक ने रहते थे नसा करते रहते हैं हमार नाम जे च्छा देवी किस गाउं की निवासी हैं विशनपूर राजन कुश्वाह को जानती उनके बारे में जानता नीं क्या है आप बहुत दारूपी के ता थे नहां खेत बायनामा को दिया नहां अच्छा नसा पता ही करते थे मुटलब हां ना सा पहुत करते नहां जमीन को बारे में नहीं पता सकते हैं किया हुआ है पूरा थे तो हमारे समय से बहुत दिनों से करते हैं है अग्याइब आए है अग्याइब है